हेलो दोस्तों, super GkTrick चैनल पर आपसे बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम विज्ञान के 30 महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो से तीनों से मिक्स क्वेश्चन होंगे, जो आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो चलिए देख लेते हैं पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, एक लंबवत फेंकी गई गेंद 10 सेकंड बाद पृथ्वी पर लौट आती है, फेंके जाने की गति बताइए। तो इस क्विज का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो देखिए इसमें आपको कैपिटल स्मॉल जी यानी कि ग्रेविटी आपको दी गई है ten metre per second square. तो देखिए अगर कोई भी गेंद जैसे ऊपर फेंकी जा रही है, अगर वो दोबारा नीचे आ जाती है तो उसकी हाइट जो है वो जीरो हो जाती है। तो इसमें फार्मूला रहेगा आपका, देखिए इसमें टाइम टी आपका टी है टेन सेकेंड, तो इसमें एक फार्मूला लगेगा आपका एच बराबर U T minus half G T square. तो इससे आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए यहाँ से यू एच आपका जीरो हो जाएगा, यू आपको फाइंड करना है, टी आपका टेन दिया गया है, हाफ जी टी स्क्वायर यहाँ से रखेंगे आप, तो यहाँ से आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो यू बराबर आ जाएगा पचास, यही आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि फोर्थ वाला ऑप्शन आपका सही है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। लकड़ी, लोहे व मोम के समान आकार के टुकड़े को समान ऊंचाई से पृथ्वी पर गिराया जाता है, समान ऊंचाई से गिराया जाता है, तो कौन से टुकड़ा सर्वप्रथम पृथ्वी की सतह पर पहुंचेगा? ऑप्शन आपका ए है लकड़ी, बी है मोम, सी है लोहा, चौथा है आपका सभी साथ साथ पहुंचेंगे। तो इसका आंसर आप लोग बताइए। तो इसका सही आंसर है तीसरा वाला लोहा, इसका सही आंसर हो जाएगा लोहा। तो लकड़ी, लोहे तथा मोम के आकार समान है, परंतु लोहे का द्रव्यमान अधिक होता है, तो जिसका द्रव्यमान अधिक होगा वह पहले पहुंचेगा धरती पे। तो इसका सही आंसर है तीसरा लोहा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव क्या होता है? बढ़ जाता है, घट जाता है, अपरिमित रहता है या अपरिमित हो जाता है? तो इसका ऑप्शन आप लोग बताइए। तो देखिए जब डिटर्जेंट में शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाएगा तो पृष्ठ तनाव जो है घट जाता है। इसका सही आंसर है दूसरा वाला, पृष्ठ तनाव घट जाता है। आगे बढ़ते हैं अब। भाप से हाथ अधिक जलता है अपेक्षाकृत उबलते जल से, क्योंकि भाप में गुप्त ऊष्मा होती है, भाप शरीर के भीतर घुल जाता है, भाप में अधिक मारक क्षमता है, भाप हल्का होता है। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, बताइए कौन सा ऑप्शन सही है। तो इसका सही आंसर है ए, भाप में गुप्त ऊष्मा होती है। आप, आप लोगों को पता ही होगा भाप में जो है क्या होती है, गुप्त ऊष्मा होती है, जिसके कारण हाथ अधिक जलता है।
तो जल के वाष्पन की गुप्त ऊष्मा होती है 540 कैलोरी प्रति ग्राम, 540 कैलोरी प्रति ग्राम। और इसमें एक चीज़ आपको और ध्यान रखना है, बर्फ के गलन की गुप्त ऊष्मा जो होती है वो, वो 80 कैलोरी प्रति ग्राम होती है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। पांचवा क्वेश्चन देखते हैं, क्या मुख्य कारण है कि एक आंख की अपेक्षा दो आंखों का होना अधिक उपयुक्त है? दो आंखों के कारण रंग आसानी से पहुंचाने, पहचाने जा सकते हैं, यहाँ पहचाने जा सकते हैं होगा। दो आंखों के कारण हम अंधेरे व हल्के प्रकाश में आसानी से देख सकते हैं। तीसरा ऑप्शन है आपका, इसी कारण मोज़ेक विजन द्वारा मनुष्य देख सकता है। चौथा, इसी कारण से दूरी व गहराई का एहसास होता है। तो देखिए इसमें सही आंसर हो जाएगा आपका फो-, फोर्थ वाला। तो इसका पांचवें का सही आंसर है फोर्थ वाला, क्योंकि दोनों आंखों से हम गहराई और दूरी आसानी से पहचान सकते हैं। एक आंख से क्या होता है कि देखने पर कॉर्निया जो है आवश्यक मात्रा में प्रकाश नहीं पहुंच पाता है, जिससे जो है देखने में कठिनाई होती है। तो सही आंसर है फोर्थ वाला, आप लोगों को पता चल गया होगा। चलिए सिक्स वाला क्वेश्चन देखते हैं। प्रिज्म का कोण 60 डिग्री है, प्रिज्म के पदार्थ को अपवर्तनांक 2 है, अपवर्तनांक से क्या है 2 है। एक किरण 45 डिग्री के कोण पर आपतित होती है तो निर्गत किरण द्वारा बना कोण है। तो इसका सही आंसर बताइए आप लोग कमेंट बॉक्स में। तो इसका सही आंसर है पहला वाला 30 डिग्री। इसमें एक फार्मूला लगता है एन बराबर sine A plus eta upon two upon sine A upon two, तो इससे आएगा आंसर। चलिए सातवां क्वेश्चन देखते हैं। गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? एक्स किरणें, गामा किरणें, अल्ट्रासाउंड या अल्ट्रावायलेट किरणें। तो देखिए सातवें का सही आंसर है तीसरा, अल्ट्रासाउंड। गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी जो है हमें अल्ट्रासाउंड का प्रयोग से जान सकते हैं। एक्सरे तो आप लोग जानते होंगे ये एक विद्युत चुम्बकीय तरंग होती है। अल्ट्रावायलेट किरण जो होती है इससे जो है त्वचा के कैंसर का खतरा होता है। आठवां क्वेश्चन, एक लड़की झूले में बैठी है, एक लड़की झूले में बैठकर झूल रही है। यदि लड़की एकाएक खड़ी हो जाए तो दोलन काल कम हो जाएगा, अपरिवर्तित रहेगा, दोलन काल रुक जाएगा, बढ़ जाएगा। तो इसका सही आंसर आप लोगों को बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पहला वाला, दोलन काल जो है कम हो जाएगा, मतलब हल्का धीमा हो जाएगा। आप लोगों को आवर्तकाल का फार्मूला पता होगा, टी बराबर two pi under root L upon G. तो ये फार्मूला आपको ध्यान रखना है। नौवां क्वेश्चन आप देखते हैं।
मेगर मा, मापने का एक उपकरण है। मेगर क्या मापने का उपकरण है आपको बताना है। मेगर मापने का एक उपकरण है। बहुत कम प्रतिरोध, इंसुलिन प्रतिरोध, एक कॉइल का, एक कॉइल का प्रेरकत्व। तो नौवें का सही आंसर हो जाएगा दूसरा वाला, इंसुलिन प्रतिरोध। मेगर जो है इंसुलिन प्रतिरोध को नापता है। ये बहुत उच्च प्रतिरोध मापने का यंत्र होता है मेगर, ये इंसुलिन प्रतिरोध नापता है। दसवां क्वेश्चन देखते हैं, मानव शरीर के विद्युत प्रतिरोध के परिणाम की कोटि क्या है? Ten power two ohm, ten power four ohm, ten power six, ten power eight. तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा टेंथ वाले में। तो आप लोगों को पता ही होगा टेन पावर सिक्स ओम, इसका सही आंसर है टेन पावर सिक्स ओम। ग्यारहवां क्वेश्चन है, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? नियंत्रित संलयन अपक्रिया, अनियंत्रित संलयन अपक्रिया, नियंत्रित विखंडन अपक्रिया या अनियंत्रित विखंडन अपक्रिया। तो ग्यारह में कौन सा ऑप्शन सही होगा बताइए आप लोग। तो इसका सही आंसर है अनियंत्रित संलयन अपक्रिया। देखिए संलयन अपक्रिया है ये तो सबको पता था, लेकिन ये एक अनियंत्रित संलयन अपक्रिया ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसमें जो है देखिए हाइड्रोजन बम भी जो है अनियंत्रित संलयन अपक्रिया पर आधारित होता है। हाइड्रोजन बम का आविष्कार आपसे पूछ सकते हैं कि एडवर्ड टेलर, इनका नाम आपको ध्यान रखना है, एडवर्ड टेलर। परमाणु बम जो है नाभिकीय विखंडन पर आधारित होता है। अगला क्वेश्चन देखिए बारहवां वाला, सोलर सेल किससे बना होता है? सिलिकॉन, जर्मेनियम, एल्यूमिनियम, चौथा एक व दो दोनों। तो देखिए बारहवें में सही होगा सिलिकॉन और जर्मेनियम दोनों, यानी फोर्थ वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अब तेरहवां क्वेश्चन देखते हैं। एक मकान की छत से भूमि की ओर एक पत्थर गिराया जाता है, उस पत्थर की गतिज ऊर्जा अधिकतम कब होगी? उसे गिरने के तुरंत बाद, उससे अधिक दूरी तक पहुँचने के बाद, भूमि पर पहुँचने के ठीक पहले या भूमि पर पहुँचने के बाद। तो देखिए इसमें सही होगा तेरहवें में तीसरा ऑप्शन, क्योंकि देखिए भूमि पर पहुँचने से ठीक पहले उसकी गति बहुत ज़्यादा होगी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा तेरहवें में तीसरा। चलिए चौदहवां क्वेश्चन देख लेते हैं अब। जब सीले बिस्कुटों को थोड़ी देर के लिए फ्रिज के अंदर रखा जाता है तो वह कुरकुरे हो जाते हैं, क्योंकि ठंड से अतिरिक्त नमी बाहर आ जाती है। फ्रिज के अंदर आर्द्रता कम होती है इसलिए अतिरिक्त नमी अवशोषित हो जाती है, या फ्रिज के अंदर आर्द्रता अधिक होती है इसलिए अतिरिक्त नमी अवशोषित हो जाती है। फ्रिज के अंदर दाब अधिक होता है जिससे अधिक नमी बाहर आने में मदद करती है। तो बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा। देखिए इसमें सही सही आंसर हो जाएगा दूसरा वाला। फ्रिज के अंदर जो है आर्द्रता कम होती है इसलिए अतिरिक्त नमी अवशोषित हो जाती है, इसलिए बिस्कुट क्या होगा, कुरकुरा हो जाएगा।
पंद्रहवां क्वेश्चन है, गैसोहाल क्या है? एथिल अल्कोहल प्लस पेट्रोल, प्राकृतिक gas plus ethyl alcohol, alcohol में विलायित कोई गैस, एथिल अल्कोहल प्लस मिट्टी का तेल। तो इसका सही आंसर बताइए आप लोग कमेंट बॉक्स में। तो इसका सही आंसर है एथिल अल्कोहल प्लस पेट्रोल। इसका अनुपात जो है एक अनुपात तीन में होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अब सोलह क्वेश्चन देखते हैं। किसको सार्वत्रिक विलायक कहते हैं? एल्कोहल, सल्फ्यूरिक अम्ल, बेंजीन और पानी। तो इसका सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पानी। पानी जो है देखिए किसी भी चीज़ में आप मिलाएंगे तो वो मिल जाता है ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पानी। सत्रहवां क्वेश्चन है, सी ए सी ओ थ्री में कार्बन का प्रतिशत है। ऑप्शन आपका देखिए ये दिया गया है, पहला है छः, दूसरा है सोलह, तीसरा है आठ, चौथा है बारह। तो देखिए कैसे निकालेंगे। कैल्शियम का होता है चालीस, कार्बन क्या होता है परमाणु द्रव्यमान बारह, यहाँ से देखिए तीन गुणे सोलह, टोटल हो जाएगा ये हंड्रेड हो जाएगा। तो देखिए कार्बन का क्या होता है बारह होता है, तो यहाँ से बारह अपान सौ गुणे सौ करेंगे आप, तो यहाँ से देखिए बारह प्रतिशत आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो यही आपको ध्यान में रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब अठारहवां क्वेश्चन है, हीरे की खनिजीय बनावट क्या है? तो हीरे की खनिजीय बनावट क्या है आपको बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कार्बन। देखिए कार्बन का अपरूप होता है ना हीरा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा हीरा। उन्नीसवां क्वेश्चन देख लीजिए अब, जर्मन सिल्वर में चांदी का प्रतिशत होता है। जर्मन सिल्वर में चांदी का प्रतिशत पहला है एक परसेंट, दूसरा है पाँच परसेंट, तीसरा है जीरो परसेंट, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो जर्मन सिल्वर में जो है चांदी की मात्रा हो जाएगी जीरो परसेंट, क्योंकि ये मिश्रण होता है कॉपर, जिंक और निकिल का। कॉपर, जिंक और निकिल का ना। तो यहाँ से इसका सही आंसर हो जाएगा तीसरा, जीरो परसेंट। बीसवां क्वेश्चन है, अम्ल वर्षा मुख्यतः किस कारण होती है? नाइट्रोजन, सी ओ टू, S O two और सी ओ टू, मतलब nitrogen, carbon dioxide, sulphur dioxide या कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसका आंसर आप लोग बताइए। तो बीसवें का सही आंसर हो जाएगा तीसरा, C O two, S O two, sulphur dioxide. सही आंसर हो जाएगा बीसवां। इस वर्षा में पीएच मान जो है सात से कम होता है, इसलिए इसको एसिडिक बोलते हैं। आपको पता ही होगा सेवन से कम होता है तो एसिडिक, सेवन से ज़्यादा हो जाएगा तो बेस हो जाएगा। इक्कीसवां क्वेश्चन है, प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? एथिलीन, आइसोप्रीन, एसिटिलीन या हेक्सेल।
तो इक्कीसवें का सही आंसर है दूसरा आइसोप्रीन। प्राकृतिक रबर जो है आइसोप्रीन का बहुलक होता है। एथिलीन का बहुलक क्या होता है? एथिलीन का बहुलक होता है पॉलीथीन। और एसिटिलीन एक ऐसी गैस है जो कि गैस वेल्डिंग वाले सिलेंडरों में भरी जाती है। एसिटिलीन जो है गैस वेल्डिंग वाले सिलेंडर में, ये भी आपको ध्यान में रखना है। बाईसवां क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा बहुलक बुलेट प्रूफ खिड़की बनाने में उपयोग होता है? पॉलीकार्बोनेट, पॉलीयूरिथेन, पॉलीस्टायरीन, पॉलीएमाइड। तो बाईसवें का सही आंसर है पहला वाला पॉलीकार्बोनेट। पॉलीकार्बोनेट बहुलक जो होता है बुलेट प्रूफ खिड़की बनाने में उपयोग किया जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तेईसवां क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी वास्तविक रूप में मछली होती है? स्टारफिश, जेलीफिश, डॉगफिश, समुद्री घोड़ा। तो इसका सही आंसर है देखिए चौथा वाला समुद्री घोड़ा। चौबीसवां क्वेश्चन है, सांप के जहरीले दांत होते हैं जो रूपांतरित रूप है चुमकी दंत के, तालु दंत के, इवानी जैविका दंत के। सांप के जहरीले दांत किसके होते हैं बताइए? तो इसका सही आंसर है चौथा वाला जैविका दंत के। पच्चीसवां क्वेश्चन देते हैं, सेब के फल में लाली का कारण है एंथोसाइनिन, लाइकोपिन, कैरोटीन, जेंथोफिल। तो पच्चीसवें में कौन सा ऑप्शन सही होगा आप लोग बताइए। सेब के फल में लाली का कारण है, सही आंसर है पहला वाला एंथोसाइनिन। सेब के फल में लाली का कारण एंथोसाइनिन होता है। लाल नारंगी रंग के वर्णक जैसे कैरोटीन गाजर में, टमाटर में जो लाइकोपीन, टमाटर लाइकोपीन, गाजर कैरोटीन। तो सेब में कौन सा होगा? एंथोसाइनिन। छब्बीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें लिंग गुणसूत्र नहीं होते हैं? बंदर, चीता, तितली, छिपकली। तो देखिए इसका सही आंसर होगा चौथा वाला छिपकली। सत्ताईसवां क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन एक जैविक उर्वरक है? Urea, two four D, streptocycline, azolla. तो इसका सही आंसर है एजोला, चौथा वाला। जैव उर्वरकों के चार भागों में बांटा गया है। नाइट्रोजनी स्थिरीकरण को जैव उर्वरक कहते हैं। राइजोबियम, फास्फोरस वाले ऐसे ही होते हैं। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? पहला है चार, दूसरा है बारह, तीसरा है बीस, चौथा है अट्ठाईस। तो सही आंसर है तीसरा वाला, बीस दांत जो है दोबारा उगते हैं, विकसित होते हैं।
उनतीसवां क्वेश्चन देखते हैं, बाल किस प्रोटीन से बना होता है उसे कहते हैं। बाल जिस प्रोटीन से बनता है उसे क्या कहते हैं? एलोबिलिन, क्यूसिन, केरेटिन, कैसीन। तो देखिए बाल जिस प्रोटीन से बना होता है उसका कहते हैं केरेटिन। सही आंसर है तीसरा वाला केरेटिन। यह प्राणियों में नाखून और बालों का संचालन घटक है। दूध का जो है पीला रंग जो है केसीन प्रोटीन के कारण होता है। आज का आखिरी प्रश्न है, कार्बन मोनोऑक्साइड विषाक्तता में से किसको मुख्यतः प्रभावित करता है? पाचन क्रिया को, लीवर की कार्यशीलता को, किडनी की कार्यशीलता को या रक्त के ऑक्सीजन की वहन करने की प्रक्रिया को, रक्त के ऑक्सीजन वहन करने की क्षमता को। तो बताइए कार्बन मोनोऑक्साइड किसको प्रभावित करता है? तो इसका सही आंसर है चौथा वाला, रक्त के ऑक्सीजन वहन करने की क्षमता को। तो ये थे आज के तीस क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको अच्छा लगा होगा वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा लाइक कमेंट जरूर करें, वीडियो अनुसार शेयर करें। अगर आप चैनल पर हैं चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं।